नमस्कार, झारखंड में कृषि राहत योजना जो है वो लागू हो चुकी है, जिसको आम बोलचाल में सुखाड़ योजना के नाम से लोग इसे पुकार रहे हैं। इस योजना को आप अपने मोबाइल से भी कर सकते हैं। आप मोबाइल से ही अपना पंजीकरण और लॉगिन करके सारे डॉक्यूमेंट को अपलोड कर सकते हैं। तो आप मोबाइल से इसे कैसे करेंगे, आज के वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कि अगर आपके पास एक स्मार्टफोन है, आपके पास अगर एक बड़ा वाला एंड्रॉयड मोबाइल है, तो आप इसी मोबाइल से अपना रजिस्ट्रेशन, पंजीकरण वगैरह सारा कुछ करके और साथ में आप इस पर डॉक्यूमेंट भी अपलोड कर सकते हैं। तो आइए मैं सबसे पहले आपको ले चलता हूं अपने मोबाइल के स्क्रीन पर और मोबाइल के स्क्रीन पर तो अब मैं आ चुका हूं अपने मोबाइल के स्क्रीन पर और मैं आपको अब यहां दिखा रहा हूं। मोबाइल स्क्रीन पर आने के बाद जो है वो आपको क्या करना है कि सबसे पहले क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। मैंने यहाँ पर ओपन कर लिया है और उसके बाद मैं यहाँ पर सर्च में लिख देता हूँ J R F R Y Jharkhand gov dot in, या नहीं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, आप वहाँ से डायरेक्टली इस वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं। इसको लिख करके हम जैसे सर्च करेंगे सबसे ऊपर वाला जो लिंक दिखाई पड़ रहा है यही है वो लिंक। और मोबाइल पर भी देख सकते हैं आप, बहुत अच्छे तरीके से ये खुल रहा है। तो अगर आप मोबाइल पर करना चाहते हैं तो आप मोबाइल पर भी आसानी से कर सकते हैं। आप देख सकते हैं ये पूरा का पूरा वेबसाइट है, बहुत ही अच्छा तरीके से खुला हुआ है और ऊपर में ही आपको किसान पंजीकरण और किसान लॉगिन का ऑप्शन दिख रहा है। सबसे पहले आपको किसान पंजीकरण के ऊपर क्लिक करना है। पंजीकरण के ऊपर क्लिक करने के बाद मैंने यहाँ पर पंजीकरण के ऊपर क्लिक कर दिया हुआ है। थोड़ा सा ये सर्वर स्लो चल रहा है, आप देख सकते हैं ये खुल चुका है। यहाँ पर आधार कार्ड नंबर, आधार आधार कार्ड में अंकित नाम, Aadhaar number, mobile number, OTP, ये सारा पूछा जा रहा है। तो मैं जो है वो इन सारे चीज़ों को अंकित करके, सारे चीज़ों को डाल करके उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ। आपको सारा डिटेल डाल करके उसके बाद गेट ओटीपी के ऊपर क्लिक करना है। फिर आपके मोबाइल पर एक ओटीपी आएगा, ओटीपी डाल करके आपको वेरीफाई कर लेना है। मैंने वेरीफाई कर लिया है। ओटीपी जैसे आप वेरीफाई करेंगे तो आपके सामने इस प्रकार से और भी बहुत सारी जानकारियाँ पूछी जाएगी, जिसके बारे में मैं आपको बता दे रहा हूँ। सबसे पहले आपको अपना पिता या पति का नाम, अगर महिला है तो पति का नाम और अगर पुरुष हैं तो पिता का नाम दर्ज करेंगे। फिर लिंग सेलेक्ट करेंगे, स्त्रीलिंग, पुल्लिंग या जो भी हैं आप। उसके बाद श्रेणी में सेलेक्ट करेंगे कि आप किस कास्ट के हैं। किसान का पहिया यहाँ पर प्रकार सेलेक्ट करेंगे कि आप रैयत हैं कि बटाईदार हैं कि दोनों हैं। रैयत मतलब अगर आप अपनी ज़मीन पर खुद खेती कर रहे हैं, बटाईदार मतलब आप दूसरों की ज़मीन पर खेती कर रहे हैं, और बोथ मतलब दोनों हैं, मतलब आप जो है वो खुद आपके पास थोड़ी बहुत ज़मीन है तो आप आ, अपना भी खेती कर रहे हैं और साथ में दूसरों की ज़मीन पर भी आप खेती कर रहे हैं, तो वैसे स्थिति में आप दोनों सेलेक्ट करेंगे। मैं यहाँ पर रैयत सेलेक्ट कर ले रहा हूँ। फिर मैं अपना जन्मतिथि डालूंगा, अपना जिला, अपना प्रखंड, अपना पंचायत, अपना गांव, ये सारा सेलेक्ट करूंगा। फिर आपका जिस बैंक में खाता है उस बैंक को आप सेलेक्ट करेंगे। मेरा यहाँ पर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में है तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को हम सेलेक्ट कर लेते हैं। यहाँ पर आईएफएससी कोड को डालेंगे, खाता नंबर डालेंगे और पासवर्ड को दो बार डालने के लिए जा, कहा जाएगा। कौन सा पासवर्ड, मतलब आपको एक नया पासवर्ड रखना है, आपको एक नया पासवर्ड रखना है कि आप कोई सा भी एक पासवर्ड रख सकते हैं। तो आप जो है वो यहाँ पर पासवर्ड को डालेंगे और फिर पासवर्ड की पुष्टि कीजिए, मतलब वही पासवर्ड को पुनः एक बार और आपको डालना है। और नीचे में एक कैप्चा कोड देख रहे हैं छः प्लस चालीस, तो यहाँ पर उसको डाल देना है छियालीस और यहाँ पर क्लिक करके प्रोसीड रजिस्टर के ऊपर क्लिक कर देना है। तो मैं सारे डिटेल को डाल करके और रजिस्टर के ऊपर क्लिक करता हूँ, उसके बाद मैं आपको आगे दिखाता हूँ। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मेरा जो है वो रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हो चुका है। मैंने कुछ चीज़ों को यहाँ पर हाइड करके रखा हुआ है। आप पासवर्ड को बनाते समय एक चीज़ ध्यान रखें कि आप अपना पासवर्ड जो है उसमें छोटा वाला ए बी सी डी, बड़ा वाला ए बी सी डी और एक दो तीन चार और इसके अलावे एक स्पेशल कैरेक्टर मतलब at the rate, hash, star, ये सब मतलब सारी चीज़ों को मिला करके आप रखेंगे तो आपका पासवर्ड जो है वो स्ट्रॉन्ग पासवर्ड होगा, अन्यथा हो सकता है आपका पासवर्ड ना ले। तो इसीलिए आप पासवर्ड आमतौर पर जो है वो अपना नाम at the rate one two three four five ऐसे करके आप रखें या वन टू थ्री रखें इस प्रकार से, ताकि आपको दिक्कत ना हो। तो इस प्रकार से मैंने जो है वो इस इसमें जो है वो रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुली तरीके से कर लिया हुआ है। रजिस्ट्रेशन के बाद अब हम लॉगिन करेंगे। उसके अलावे मैं आपको यहाँ पर दिखा दे रहा हूँ कि आप देख सकते हैं यहाँ पर पूछा गया है कि आधार कार्ड का जो इसमें प्रति डालना है आधार कार्ड की, वो 120 के बी होना चाहिए, यानी आधार कार्ड जो आपको अपलोड करना है वो 120 के बी से कम का होना चाहिए। बैंक पासबुक जो है वो वो भी 120 के बी से कम का होना चाहिए। और भूमि का विवरण यानी जो ज़मीन से संबंधित आप दस्तावेज़ जो डालेंगे वो एक एम बी से कम का होना चाहिए। तो इसीलिए ज़मीन का अगर आपके पास पर्चा रसीद दोनों है तो आप डाल सकते हैं, क्योंकि पहले जो है वो ज़मीन का जो डॉक्यूमेंट होता था वो 120 के बी ही लेता था, लेकिन अब जो है वो इसमें बदलाव हुआ है और अब एक एम बी तक ले रहा है। तो इसीलिए आप जो है वो भूमि के विवरण को अच्छे तरीके से डालें। मैं आपको अभी बताऊंगा किस प्रकार से आपको डालना है। तो आइए हम यहाँ पर लॉगिन करते हैं सबसे पहले <clears throat> और इसको मैं सबसे पहले एक स्क्रीनशॉट करके रख लेता हूँ और उसके बाद मैं लॉगिन करता हूँ। लॉगिन करने में वही मोबाइल नंबर जिससे मैंने अभी रजिस्ट्रेशन किया था और पासवर्ड जो मैंने रखा हुआ था और नीचे में कैप्चा बोला गया है छः प्लस तेईस यानी उनतीस, मैं इसे डाल करके और लॉगिन कर लेता हूँ। उसके बाद मैं आपको आगे दिखाता हूँ। मैंने लॉगिन कर लिया हुआ है अपने मोबाइल पर, आप देख सकते हैं ऊपर की कुछ चीज़ों को मैंने हाइड किया हुआ है और नीचे भी कुछ चीज़ों को मैंने हाइड किया हुआ है। अब आप यहाँ पर देखेंगे सबसे पहले एक स्थान पर आपको दिख रहा है Aadhaar bank passbook file upload, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है और यहाँ से जो है वो आपको अपना आधार कार्ड और बैंक पासबुक अपलोड कर लेना है। तो मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ।
उसके ऊपर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आधार कार्ड और बैंक पासबुक ये दोनों अपलोड करने के लिए कहा जा रहा है। तो मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ और क्लिक करने के बाद फाइल्स के ऊपर आप ऑटोमेटिकली आपके मोबाइल में आ जाएगा इस प्रकार से कैमरा, फाइल्स ये सब। शेष कार्य आपको कैसे संपन्न करना है, कैसे आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करना है और फाइनल सबमिट करना है, इसके लिए मैं इस वीडियो का अगला पार्ट लेकर के आऊँगा बहुत जल्द आपके लिए। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर भी कीजिए, क्योंकि हमारे अगले पार्ट में मैं आपको क्लियरली बताऊंगा सारे डॉक्यूमेंट का लिस्ट और साथ में किस प्रकार से आप उसे अपलोड करना है। तो वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।